करते हैं खबरों की ओर। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का chhattisgarh दौरे का आज दूसरा दिन है। बुधवार देर शाम अमित शाह ने भाजपा कार्यालय में पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक की और इस बैठक में संगठन के चुनिंदा नेताओं को बुलाया गया था। जानकारी के अनुसार इस बैठक में प्रभारी ओम माथुर, पूर्व सीएम रमन सिंह, प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव और नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल,
रामविचार नेताम और पूर्व नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक शामिल हुए हैं। इसके अलावा इस हाई लेवल मीटिंग में तीनों महामंत्री विजय शर्मा, केदार कश्यप और ओपी चौधरी भी मौजूद रहे। पूर्व नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक ने बताया है कि बैठक में प्रधानमंत्री के दौरे समेत कई अहम विषयों को लेकर चर्चा की गई है। चुनाव कैसे जीतना है इसको लेकर सार्थक चर्चा हुई है। तो अमित शाह का chhattisgarh दौरा और दौरे का आज दूसरा दिन है। तो हमारे साथ हमारे साथी स्वप्निल गौरखेड़े जुड़ गए। स्वप्निल, आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का chhattisgarh दौरे का दूसरा दिन है। कल भी एक हाई लेवल मीटिंग हुई है, क्या कुछ जानकारी उस मीटिंग से निकलकर सामने आई और आज का क्या कुछ कार्यक्रम रहेगा?
जी बिल्कुल, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने chhattisgarh में भाजपा की चुनावी तैयारियों की कमान संभाल ली है और कल रायपुर पहुँचने के बाद सबसे पहले उन्होंने डिनर किया और उस डिनर के बाद जो बैठकें हुई वो चुनाव के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण बैठकें हैं। पहली जो बैठक हुई उसमें केवल तीन लोग शामिल रहे, जिसमें पूर्व सीएम रमन सिंह, इसके साथ ही प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव और नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल, इन तीनों के साथ ही करीबन डेढ़ घंटे से ज़्यादा तक देर तक ये बैठक चली और प्रदेश के राजनीतिक हालातों पर चर्चा हुई। साथ ही जो संगठन में समन्वय की जो कमी है नए और पुराने नेताओं में, उसको लेकर भी चर्चा की गई और गृह मंत्री ने साफ निर्देश दिए कि चुनाव का वक्त है और जो कमियां हैं उसको दूर किया जाए। तो इससे साफ तौर पर समझा जा सकता है कि chhattisgarh में चुनाव को लेकर जो केंद्रीय नेतृत्व है भाजपा को, वो काफ़ी गंभीर है और गृह मंत्री अमित शाह ने खुद मोर्चा संभाल लिया है। तो कल की अगर बैठक की बात की जाए तो कल जो पहली बैठक हुई उसमें प्रदेश के राजनीतिक हालातों पर चर्चा हुई। इसके साथ ही जो कार्यकर्ताओं की जो समस्याएं हैं उसको दूर करने के निर्देश जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने दिए हैं। इसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पूर्व नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक और पूर्व राज्यसभा सांसद रामविचार नेताम के साथ भी बातचीत की है और प्रदेश के प्रदेश भाजपा के तीनों महामंत्री जिसमें केदार कश्यप, ओपी चौधरी और विजय शर्मा, इनके साथ जो है संगठन के कामकाज को लेकर जो है बातचीत हुई है। जो विस्तारक जो अभी हर बूथों में जा रहे हैं उनकी क्या स्थिति है उस बारे में जानकारी ली है। तो कुल मिलाकर ये जो बैठकें हैं वो चुनाव चुनावी बैठकें हैं और एक तरह से ब्लूप्रिंट कहीं ना कहीं तैयार किया गया है कि आने वाले समय में किस तरह काम किया जाना है।
जी जी।
तो आज आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के दौरे का दूसरा दिन है। हालांकि आज सुबह जो है कुछ नेता अभी जो है bjp प्रदेश कार्यालय पहुंच रहे, जिसमें अभी संगठन के महामंत्री ओपी चौधरी यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। तो आज ऐसा कोई कार्यक्रम नहीं है, लेकिन जो उनके दिल्ली रवानगी जो सुबह 10 बजे होनी है तो उसके पहले जो कुछ नेता पहुंच रहे हैं वो उनके साथ औपचारिक ऐसे मुलाकात यहाँ पर करते।
जी जी बिल्कुल स्वप्निल, काफी अहम माना जा रहा है केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का ये दौरा। आज उनका दौरे का दूसरा दिन है और चूंकि चुनाव बेहद नजदीक है तो काफी अहम ही उनका दौरा माना जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया स्वप्निल तमाम जानकारी के लिए।
चलिए।